Welcome to Jeevan Jyoti classes, मैं हूं vikesh kumar. तो आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि sainik school का रिजल्ट कैसे चेक करें। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे sainik school के, और यहाँ पे हम देखते हैं, चलिए यहाँ स्क्रॉल करते हैं। तो यहाँ पे क्या है हमारे पास, यहाँ पे है देखिए this display of responses and answer key, ठीक है। तो इस पर क्लिक कीजिए। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो नई पोर्टल खुलेगी, ध्यान दीजिए इस तरह से। और यहाँ पे आपको लॉगिन करना है through application number and password, through application number and birth of date. तो किसी से भी लॉगिन कर लीजिए, ठीक है। मैं इससे लॉगिन कर लेता हूँ। तो जैसे ही लॉगिन करेंगे कुछ इस तरह की चीज़ें ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देखना है व्यू एंड चैलेंज OMR, ठीक है। तो यहाँ से आप अपने आंसर शीट यानी कि OMR आप देख सकते हैं कि ये है आपका OMR, ठीक है। इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने के बाद या फिर इसी तरह आपका आंसर शीट आपके सामने है और आंसर की भी रिलीज किया है एनटीए ने, ठीक है। तो यहाँ से आप आंसर की देख सकते हैं, ठीक है। और ये आंसर की है आपका। तो आंसर की आप यहाँ से ऐसे आपके पास दिया हुआ है किसका कौन सा करेक्ट आंसर है। जैसे पहला क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया वन, दूसरे का भी वन है, तीसरे का टू है, फोर्थ का भी टू है, फाइव का वन है। तो ये आंसर की जो एनटीए ने, ये आंसर की एनटीए द्वारा दिया गया है। और आपका जो OMR सीट है उस पर जो आपने आंसर लिखा है, ठीक है, जो घेरा बनाया है जो भी है, उससे आप मैच करा के आप मार्क्स कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपका रियल में कितना मार्क्स आया है। अगर किसी क्वेश्चन में आपको डाउट लगता है कि हाँ इस क्वेश्चन में मुझे डाउट है, ठीक है, ये मेरा सही है लेकिन एनटीए द्वारा जो मार्क्स आंसर की दिया गया है वही सही नहीं है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन में हो जाते हैं, कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं। अगर किसी क्वेश्चन ही गलत है बाय the way और एनटीए ने वो मान लिया कि वो गलत है, तो उसमें सबको नंबर मिल जाता है इक्वल, ठीक है। अगर बाय the way उसने नहीं माना, उसने रिलीज कर दिया, ठीक है, तो जब वो रिलीज कर दिया तो क्या होगा, आपका लगता है आपका सही है लेकिन उसका आंसर अलग है। जैसे ये देख लीजिए, यहाँ पे आपको एक दिख रहा होगा ड्रॉप, ठीक है। तो इसका मतलब यह है क्वेश्चन नंबर 43, ये क्या है, ये क्वेश्चंस पे सबको मार्क्स मिल जाएंगे, यानी ये सब बच्चों को मार्क्स मिल जाएंगे। तो इसमें ज़्यादा खुश होने की बात नहीं है, कटअप भी बढ़ गई ना उस वजह से, ठीक है, ये सबको मिल जाएंगे।
ठीक है। तो आप अगर आपको लगता है कि आप सही हैं वो सही नहीं है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन में कॉन्फ्लिक्ट अगर है तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिए गए हैं, देखिए चैलेंज करने का, कि आप जैसे मान बाय the way मान लीजिए पहले का आंसर जो है वो वन दिया है, आपको लगता है नहीं इसका आंसर टू होगा, तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं टू पे यहाँ क्लिक करके। और इसके और भी चीज़ है कि आपको डॉक्यूमेंट्स फाइल करना पड़ेगा कि कैसे वो इसका आंसर टू होगा, वन नहीं होगा, ठीक है, किस वजह से होगा या आपने कहाँ से ये चीज़ें देखा जाना जो भी है, तो उस हिसाब से आप चैलेंज कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चन है जो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि किस तरह से चैलेंज करना है और आप कौन-कौन से क्वेश्चन में चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।